स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Aasan Pal में। आज के इस एपिसोड में मैं आपको करवा चौथ के बारे में कुछ रोचक जानकारी बताने वाली हूँ। यह जानकारी आप ज़रूर फॉलो करिएगा। चूँकि मैं बुंदेलखंड से हूँ और हमारे बुंदेलखंड में ये जो पकवान बनाए जाते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण माने जाते हैं। यह और यह हर सुहागन स्त्री ज़रूर बनाती है। वैसे तो बाज़ार से हम जो सामग्रियाँ लाते हैं, जो हमें निश्चित रूप से पूजा में सम्मिलित करना चाहिए, उन्हें करवा माता को अर्पण करना चाहिए। फल वगैरह हम बाज़ार से लाते ही हैं तो हमें फल पूजा में रखने चाहिए निश्चित रूप से। और इसके अलावा हमें मिठाइयाँ रखनी चाहिए और मिठाई में लड्डू तो होना ही होना चाहिए। वो भी हमें सिर्फ बेसन के लड्डू ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, बेसन के लड्डू ही हमें पूजा में रखने चाहिए। इसके अलावा आप जो भी मिठाई रखना चाहें आप रख सकते हैं, लेकिन उनमें बेसन के लड्डू बहुत ज़रूरी हैं। तो आप फल रखिए, बेसन के लड्डू रखिए और इसके अलावा जो हमारी सुहाग की सामग्री होती है तो वो सारी की सारी आपको रखना ही है। इसके अलावा जो पकवान वाली बात कर रहे हैं हम, तो जो पकवान हम घर में बनाते हैं, हमारे बुंदेलखंड में तो हर घर में हर सुहागन स्त्रियाँ ये पकवान बनाती हैं, क्योंकि इसके बिना पूजा अधूरी मानी जाती है। तो करवा माता को भोग लगाने के लिए और स्वयं भी प्रसाद रूप में खाने के लिए, घर में खाने के लिए ये ज़रूर बनती है। उसमें है सबसे पहली चीज़ हो गई आपकी कढ़ी और चावल। जिस तरह माता पिता का जोड़ा होता है, भाई बहन का जोड़ा होता है, सुख दुख का जोड़ा होता है, अच्छे बुरे सभी समय का जोड़ा होता है, उसी प्रकार से जो ये व्रत होता है ये पति पत्नी के प्रेम को दर्शाता है, उनकी दृढ़ता को मजबूत करता है, उनके अटूट प्रेम बंधन को दर्शाने वाला जो करवा चौथ का व्रत होता है, ये व्रत ना होकर एक त्यौहार मनाया, त्यौहार के रूप में मनाया जाता है और सभी लोग इसे बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। आज की एक दिन की तैयारी के लिए लोग महीनों से तैयारी करने के लिए जुट जाते हैं। तो तैयारियां तो बाज़ार से हम कर सकते हैं, लेकिन जो चीज़ें पकवान जो घर में बनाए जाते हैं विशेष रूप से वो घर ही में ही बनते हैं और बनाए जाते हैं। और उन पकवानों में आप कढ़ी चावल ज़रूर बनाइए, क्योंकि कढ़ी चावल का जोड़ा होता है, ये उसी प्रकार से हमें जोड़ा में ये पूजन सामग्री में प्रसाद में ये सम्मिलित करना चाहिए। तो हमें कढ़ी चावल ज़रूर बनाने चाहिए। इसके अलावा हम पूड़ी या खीर बनाते हैं या फिर हम हलवा बनाते हैं तो हमें पूड़ी सूखी नहीं रखना है, हमें पूड़ी के साथ साथ हमें हलवा बनाना है, या फिर हलवा के नहीं बनाना चाहते हैं आप तो फिर आप खीर बना लीजिए। तो जिस तरह से आप दाल चावल बनाते हैं तो उसी प्रकार से आपको दाल चावल नहीं रखना है, आपको सिर्फ कढ़ी चावल रखना है, क्योंकि कढ़ी चावल का जोड़ा ही महत्वपूर्ण होता है, ना कि दाल चावल का। तो कढ़ी चावल व्रत में बनाए जाते हैं और इसके अलावा पूड़ी और खीर बनाई जाती है। यदि आप खीर नहीं बना सकते हैं तो आप हलवा बनाइए। खीर और हलवा में से दो चीज़ में से कोई भी एक चीज़ ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि पूड़ी को सूखा नहीं रखना चाहिए पूजन में। तो हम आज के दिन विशेष रूप से हम चावल और कढ़ी बनाते हैं और इसके अलावा खीर और पूड़ी बनाते हैं। खीर नहीं बना सकते हैं तो हलवा बनाते हैं, लेकिन इन दोनों चीज़ों को पेयर में ही बनाया जाता है और इनको पेयर में ही रखते हैं। जैसे हमने एक कटोरी में पूजा में चावल रखे हैं तो चावल के ऊपर हमें कढ़ी रखना है, अलग-अलग नहीं रखना है, इनको एक ही पात्र में जोड़े में रखना है। उसी प्रकार से हम हलवा या खीर को हम रखेंगे तो वो हमें पूड़ी के साथ में ही रखना है। तो पूड़ी के ऊपर आप हलवा रख लीजिए या फिर आप खीर रख लीजिए। तो इस प्रकार से जैसे पति पत्नी का जोड़ा होता है उसी प्रकार से आप इन प्रसाद को, पकवान को जोड़े समेत आप इन्हें अर्पित करिए और तभी आप सारी तैयारियां बनाकर और ये पकवान रखकर आप करवा माता के समक्ष ये सारी तैयारियां करके आप पूजा अपनी आरंभ करिए। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को अभी तक यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आप जल्दी से जल्दी मेरे चैनल Aasan Pal को आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।